आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। कल रात में दोस्तों मैंने आपको बताया था रात साढ़े ग्यारह बजे के करीब कि Mukhtar Ansari का निधन हो गया है। अब जो उनके बड़े भाई हैं अफजाल अंसारी, उन्होंने काफ़ी कुछ कहा है। आपको पता है कि Mukhtar Ansari की कहानी मैंने कई बार आपको बताई है, कल भी मैंने बताई थी। Mukhtar Ansari का जन्म वैसे तो रिकॉर्ड्स में उन्नीस है, लेकिन यहाँ पे 1960 बताया जा रहा है, 1960 गाजीपुर पूर्वांचल में आता है, वहाँ पे Mukhtar Ansari पैदा हुए। अब परिवार की बात करें तो पिताजी सुभान अल्लाह अंसारी, उनका बड़ा ही नाम, बहुत ज़बरदस्त नाम। ब्रिगेडियर उस्मान नाना जी 1948 में बहुत बड़ा नाम भैया, पाकिस्तान के टैंक उड़ा दिए। हामिद अंसारी चाचा जी, दादाजी जो हैं Mukhtar Ansari, मोहम्मद Mukhtar Ansari, वो खुद जो है वो कांग्रेस के अध्यक्ष रह चुके, बड़े प्रतिष्ठित नाम। तो ऐसे परिवार से Mukhtar Ansari आता था और गैंगस्टर टर्न्ड पॉलिटिशियन था। Mukhtar Ansari ने बीएचयू में गया, फिर वहाँ पे स्टूडेंट पॉलिटिक्स में एक्टिव हुआ। उस समय जो है पूर्वांचल में काफ़ी ठेके चल रहे थे, ठीक है, और उस ठेकों को लेने के लिए Mukhtar Ansari जो है वो घुस गया। फिर एक मकलू गैंग पहले उसमें शामिल हुआ, नेशनल लेवल का शूटर था। बेरोजगारों की एक फौज बनाई, उसने देखा कि कौन कम उम्र के बेरोजगार हैं, उनको पकड़ा, बोला कि हमारी गैंग में शामिल हो जाओ, शूटर्स की फौज बना दी। इसीलिए Mukhtar Ansari से सब डरते भी थे। यहाँ पे जेल में, जेल में भी पूरा मोबाइल का बंदोबस्त किया, जो बड़े-बड़े लोग थे उनसे इसने कनेक्शन बनाना शुरू किया। गुंडा टैक्स की बड़ी बात होती थी जब Mukhtar Ansari विधायक बना, और बाकी it's not about Mukhtar Ansari, बहुत बहुत लोगों की बात होती है ये कि जितने भी गैंगस्टर्स हैं ये गुंडा टैक्स पहले वसूलते थे कि अगर तुम बिजनेस कर रहे हो तो हमको पैसा दो, हम तुमको प्रोटेक्शन देंगे, ठीक है ना। तो ये होता था। समझ लीजिए कि पहले के ज़माने में बिजनेस करना कितना कठिन होता था। सरकारी अफसर भी कहीं ना कहीं Mukhtar Ansari नहीं, लेकिन कुछ जो है वो इनकी पैरवी करते थे। इनफैक्ट एस के अवस्थी 2003 में जब Mukhtar Ansari इनके सीधा माथे पे कनपट्टी पे बंद गन लगाई, सोचिए जेल से, जेल में थे Mukhtar Ansari, निकले कनपट्टी पे बंद लगाई, बोला निकलो तुमको देख लूंगा। तो एस के अवस्थी ने बोला कि भाई बताओ मैं जेलर हूं, मुझ पे गन लगा रहा है। जब एफ आई आर दर्ज करने की कोशिश की तो बहुत ज्यादा प्रेशर था उनके ऊपर आला कमान से कि मत करो एफ आई आर दर्ज, ठीक है। तो ये हिसाब किताब था। तो Mukhtar Ansari 1996 में हम ये देखते हैं कि एमएलए बनते हैं और उसके बाद there was no looking back. लेकिन फिर दोस्तों बृजेश सिंह से बहुत बड़ी दुश्मन थी, दुश्मनी थी इनकी। बृजेश सिंह आपको पता है कि ही, बृजेश सिंह जो थे वो काफ़ी टैलेंटेड थे, पढ़ाई लिखाई में काफ़ी अच्छे थे, लेकिन उस काफ़ी अच्छा था। लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि उनके प-, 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 पिताजी की हत्या कर दी गई तो वो इसमें आ गया। अब वो इधर, अ, ये साहिब गैंग में शामिल हो गए, बाद में उन्होंने खुद अपना गैंग बना लिया। अब उसके बाद दोनों में लड़ाई छिड़ी, बहुत तगड़ी लड़ाई छिड़ी। बृजेश सिंह भी गैंगस्टर, ये भी। अब दोनों एक दूसरे पे गोलियां चला रहे थे, ठीक है ना। कई बार ऐसा, फिर कृष्णानंद राय, उनको बृजेश सिंह सपोर्ट कर रहे थे, तो कृष्णानंद राय की हत्या का आरोप लगा, पोटा का आरोप लगा, एलएनजी रखने का Mukhtar Ansari पे आरोप, आरोप लगा, जिसके केस चल रहा, 50 से ज्यादा मुकदमे हैं। तो ये सब चल रहा था और बांदा जेल में बंद थे ये। अब जब बांदा जेल में बंद थे तो क्या हुआ कि पंजाब से बांदा जेल लाया गया था। तो अब हम प्रकरण बताते हैं 19 मार्च को, क्योंकि रोजा चल रहा है, रमजान चल रहा है, तो 19 मार्च को इनकी, इन्होंने रोजा रखा हुआ था, ठीक है, और फिर उसके बाद नमाज पढ़ के इन्होंने रोजा तोड़ा। लेकिन जैसे ही इन्होंने खाना खाया उसके बाद इनको बहुत ही कमजोरी सी लगी और एकदम से उल्टी हो गई। अब जब इनको बहुत ज्यादा उल्टी हुई तो ये बेहोश हो गए, इनको अस्पताल ले जाया गया। इनके भाई अफजाल अंसारी ने एक प्रॉपर मतलब इंटरव्यू दिया और उसमें बताया है कि इनको जहर दिया जा रहा था। मुख्तार अंसारी से पहले कई बार बोल चुके थे, हमारी जब बात होती थी कि मुझे स्लोली स्लोली जहर दिया जा रहा है, slow Poison दिया जा रहा है, ठीक है ना, क्योंकि इससे पहले भी मुझे कमजोरी आई और इनके वकील ने भी ये बात कोर्ट में बताई थी। 25-26 मार्च को इनकी तबीयत बिगड़ी, बताया जा रहा था कि इनको यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन था और वहां पे फिर इनको मेडिकल कॉलेज ले जाया गया, लेकिन ये वापस आ गए थे। और कल जो है, कल ये बेहोश होकर गिर गए और कॉलेज ले जाया गया और बताया गया कि हार्ट अटैक आया है। तो अफजाल अंसारी ने कहा है कि कोई हार्ट अटैक नहीं है, ये जहर देके हत्या की गई है, इसको मुख्तार अंसारी को जहर दिया गया है, इसलिए ये बहुत बड़ा आरोप है, ठीक है, कि यह मारा गया, जानबूझ के मारा गया है, क्योंकि उसने एक तो हमसे बताया था एकदम से ये हुआ है, हम कई बार जो है वो कंप्लेन भी कर चुके थे। जेलर जो है, जेलर कुछ लोग इसमें सस्पेंड भी हुआ, हटे भी। साथ ही साथ यहाँ पे मुख्तार अंसारी जो है वो रोजा रखते थे, लेकिन जब भी वो खाना खाते थे तो उनको कुछ अजीब सा लगता था, ठीक है ना, तो वो ये चीज बताते थे, है ना। बेहोश हो गए एक बार तो जब बीमार पड़े थे तो उनका मतलब पेट फूला हुआ था, जो होंठ है वो नीले पड़े हुए थे, तो इसे साफ जाहिर होता है कि कुछ ना कुछ गड़बड़ है, ये आरोप लगाए, देखिए, ठीक है ना। बोला कि जो वहां पे मेडिकल टीम थी उसमें जो डॉक्टर थे वो सर्जन थे, हमको मिलने नहीं दिया गया। आईसीयू में जो मुख्तार अंसारी के बेटे शोएब अंसारी, उनको भी मिलने नहीं दिया गया, वो सीधा उसको जेल ले आए। 25-26 मार्च की बात हो रही है जब जेल में बंद थे, ठीक है ना। मुख्तार अंसारी जब उनकी तबीयत खराब हुई हॉस्पिटल में गए तो किसी को उनसे मिलने नहीं दिया गया और ये बात छुपाई गई है। अब वहां पे जो मेडिकल टीम थी उसमें जो डॉक्टर थे वो एक सर्जन थे और बाकी दो फार्मासिस्ट थे, तो क्या मेडिकल जांच हो रही है आप खुद ही समझ सकते हैं। अब यहां पे जो कल, अ, मेडिकल टीम ने जारी किया है उसमें बोला है कि कार्डियक अरेस्ट आया था, हार्ट अटैक से मुख्तार अंसारी की मौत हुई है, ठीक है। तो हो सकता है, देखिए जब से ये, अ, मतलब, अ, ये इनकी तबीयत खराब रहती थी जब ये रोजे रख रहे थे, ठीक है, और होता भी है रोजे रखने में काफ़ी ज़्यादा मतलब व्रत या रोजे रखने में तो कमजोरी तो आ ही जाती है, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा हिसाब किताब है। इनकी फैमिली ने बड़ा आरोप लगाया है और कहा है कि एक्चुअल में मुख्तार अंसारी मरे नहीं हैं, उनको मारा गया है, ठीक है। अब इस पे जांच होगी नहीं होगी ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। फिलहाल मुख्तार अंसारी के घर पे काफ़ी ज़्यादा सिक्योरिटी है, काफ़ी लोग गाजीपुर में उनके घर पे जमा हुए।
यूपी में अलर्ट जारी है, पैरामिलिट्री फोर्स आई हुई है गाजीपुर में, स्पेशली कैंडल मार्च निकाला गया है ताकि शांति बनी रहे, क्योंकि आप समझ सकते हैं ना कि अतीक अहमद, मुख्तार अंसारी, ये सब अगर बात करते हैं बाहुबली नेता, तो गैंगस्टर टन बाहुबली नेता बड़े नाम थे, है ना। और पॉलिटिकल पार्टी भी इनको सपोर्ट करती है, यही होता है, पॉलिटिकल पार्टी पहले इनको सपोर्ट करती है, फिर इन्हीं से बच के भागती है। ये जितने भी लोग हैं ये सब पॉलिटिकल पार्टी, ये बड़े-बड़े नेताओं के सपोर्ट से ही उठते हैं। अगर लॉ एंड ऑर्डर सशक्त हो जाए ना तो फिर किसी की हिम्मत नहीं है ऐसा कुछ करने की। तो 50 से ऊपर मामले दर्ज है और कोर्ट ने खुद बोला था कि एक ऐसा इंसान जिसके ऊपर 50 से ऊपर मामले दर्ज है वो कैसे कानून से बच जाता है, ये तो बहुत बड़ी नाकामयाबी है हमारे लीगल सिस्टम की। तो यही है, जहर दिया गया, मारा गया, वो देखेंगे। फिलहाल इनके जो बड़े भाई वो भी आपको बता दूं कि सांसद हैं, तो उन्होंने कौमी एकता दल बनाया था, पहले बसपा में थे, बाद में अलग हुए, कौमी एकता दल बनाया, फिर बसपा में मर्ज हुए और वो जीते भी, ठीक है। और मुख्तार अंसारी भी जेल में रह के इलेक्शन लड़े, और जैसा कि आप रख सकते हैं बिल्कुल जेल में इलेक्शन, जब तक आप कॉन्विक्ट नहीं हुए तब तक आप कुछ भी कर सकते हैं, एक बार कॉन्विक्ट हो गए तो फिर आप कुछ नहीं कर सकते। तो किसी भी केस में सज़ा नहीं मिली थी यहाँ पे मुख्तार अंसारी को, ठीक है। और 35 के ऊपर मामले चल रहे थे उनके ऊपर, ठीक है। इन सारे मामलों में इंक्लूडिंग एस के अवस्थी वाला मामला, उस पर भी जो है वो सुनवाई चल रही थी। तो ये है, खुश रहिए, पढ़ते रहिए, देश सिद्धांत अग्निहोत्री साइनिंग हो। बाकी जो भी होगा मैं आपको बताऊंगा। Thank you so much.